जम्मू कश्मीर में 10 साल बाद विधान सबाद चुनाव होने जा रहे हैं। चुनाव की तितियों का एलान होने के बाद से ही देश भर में चुनावी सरगर्मिया भी बढ़ गई हैं। को लेकर 10 सवाल किये हैं। उन्होंने कहा कि सत्ता के लालच में बार बार देश की एकता और सुरक्षा के साथ खेरने वाली कॉंग्रेस पार्टी ने नैशनल कॉंफेंस के साथ गडबंधन करके अपने मनसूबों को साफ कर दिया है। देहरादों से ब्यूर चीफ अबनीश कुप्ता किल पॉर्ट। अबनीश कुप्ता करता हूं और विदान सब्सक्रा के सत्र में भी पेर सेंड भराडी सेंड में आप सभी पित्रों से वहां भी मिलना हुआ। और बहुत सारे विचार बिंदू के आपस में हम सब लोगों ने साजा किये हैं। ने एक बार फिर से चुकि जम्बू और कस्मीर में अभी चुनाओं की तिखियां गोसित हो गई हैं। और चुनाओं की तिखियां गोसित होने के बाद इस प्रकार से वहां पर अभी एक कड़बंदन सामने आया है। कांगरेस पार्टी और नेस्टनल कॉन्फेन्स के लिए तो ये कड़बंदन सत्ता के लालत में बार-बार देश की शुरप्षा एकता और अकंदा इस साथ खेलने वादी कांगरेस पार्टी में जंपू कस्मीर में अबगुल्ला परिवार की नेस्टनल कॉन्फेन्स के साथ इस से गटबंदन कर दिया है जिन्हों ने तीन दस्दकों तक लगातार कोंग्रेस काम किया। तेन कोंग्रेस पार्टी ने जो गटबंदन किया है उस गटबंदन के बाद उनके मसूबे। सब के सामने जाहिर हो गए हैं कि वो किस प्रकार से कस्मीर को किस प्रकार से बरबाद करने वाले लोगों के साथ आज अपना गड़बंदन कर रहे हैं तो नैस्नल कॉंफेंस के गोशला पत्र के वाद उपर कॉंग्रेस पार्टी और राहूल गांदी जीस से हमारे जुकी ये दस सवाल है कि उनको सवालों के जवाब देश की जंता को जूरूर देने चीए कि क्या कॉंग्रेस नैस्नल कॉंफेंस के जंबू कश्मीर से फिर से अलग घंडे के वाइदे को आख समर्थन करती है कि जो देश के अंदर एक निसान एक विधान और एक प्रधान की बात होती आई है इसके आजादी के बाद से जो धारा तीन सो सतर समाप्त हुई है क्या को फुना वहां और ट्षिट से धारा तीन सो सतर लागू करना चाहते है तढा इस जो है असान्तिय और अतंफ़ात्य की यूग में करद मिलना चाहते हैं इसका इस निर्णे का क्या वो समर्थन करते हैं क्या कांग्रेस कश्मीर के युवाओं के बदले पाकिस्तान के साथ बार्था करके फिर से अलगावाद को बढ़ावा देने का समर्थन करती है यह प्रस्न है क्या कांग्रेस पार्टी राहूल गांधी पाकिस सब्सक्राइब करें को फिर से वहां पर लाने का समर्थन करते हैं इस गटबंदन से कॉंग्रेस पार्टी का एक और चहरा सामने आया है जो इन्होंने पूरे चुनाओं के दौरान देश के अंदर एक जूट परोशने का काम किया कि आज़ेपा की सरकार आएगी, NDA की सरकार आएगी, मोती जी फि इस प्रकार का एक पूरा भरमजाल इन्होंने प्हलाया, लेकिन कॉंग्रेस पार्टी का आरेक्शन गिरोड़ी चहरा भी इस गटबंदन होने के बाद सामने आया है क्या कॉंग्रेस दलीतों, फूजर, फकरवाल और पहाड़ियों के आरेक्शन को समाप्त कर फिर से उनके साथ अन्याय करने के नेस्नल कॉंफरेंस के वादे के साथ है क्या? क्या कॉंग्रेस चाहती है कि जो संक्राचारी प्रवद, तakते शुलेमान और हारी प्रवद, कोहे मारण के नाम से जाने जाए? कि ये नेस्टल कॉंफेंस का वहां का अपना एजेंडा है, उनका गुस्ना पत्र है, क्या कॉंग्रेस जम्भु कस्मीर की अर्थ व्योस्ता को एक बार खिल से रस्टाचार की आग में जोब कर पाकिस्तान समर्थी तिने चुने परिवारों के हाथ में सौपने का समर्थन करत और साथ ही कांग्रेस और राहूल गांदी कस्मीर को अटोनोमी देने की जो नेस्टल कॉंफेंस की विवाजनकारी सोच है, उन नितियों का क्या कॉंग्रेस समर्थन करती है, जो जो चीछें जो है, इन्होंने अपने गोसला पत्र में कही है, या जंबु और कस्मीर के और राहूल गांदी को इस पर अपना जवाब देना चाहिए, कि हांकिर कॉंग्रेस क्या सूचती है, कि इस परकार से आज आदमी दुर्हानमुत्री मुदी जी के नेतुत्र में वहाँ धारा दीन सो सतर समाप्त होने के बाद कस्मीर का आमन्चैन बढ़ा है, सान्ती एड कास आगे बढ़ा है, और अलगा वाधी, आतंग वाधी, जिहाधी, और देश की बिक्तन कारी सक्तियां, उन पर लगाम लगी है, जो तमाम प्रकार के दंगे होते थे, तमाम प्रकार के हमारे सैनिकों पर, अर्द सैनिक बनों पर हमले हुआ करते थे, वो हमले minimum होगे ह समाप जैसी हो गई हैं क्या कॉंग्रेस खिर से ऐसे लोगों के साथ मिलकर वहां पर इस प्रकार का महौल बनाना चाहती है